Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आप लोगों को पता चल चुका होगा कि SSC GD की वैकेंसी इंक्रीज कर दी गई है। अब आप लोगों की वैकेंसी हो चुकी है टोटल पैंतालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार प्लस। इसमें सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को अपनी एक सीट पक्की करनी है, तो उसके लिए आपको कड़ी से कड़ी मेहनत करनी होगी, तभी ये संभव है। तो आज मैं आप लोगों के सामने हिंदी का एक और टॉपिक लेकर हाजिर हूँ। आज का हमारा जो हिंदी का टॉपिक रहेगा संधि। तो संधि मैं आपको ट्रिक के माध्यम से स-, बताऊंगा, और ये ऐस-, ऐसी ट्रिक है जो ना आप लोगों ने पहले देखी होगी और ना सुनी होगी। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो मैं गारंटी देता हूं कि संधि आप लोगों के लिए हलवा लगेगी। यानी कहने का मतलब है कि एक नैनो सेकंड में, एक नैनो सेकंड में आप तुरंत आंसर निकाल देंगे, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूं। तो उसके लिए आपको पूरा वीडियो वॉच करना होगा। वीडियो देखने के बाद आप खुद कहेंगे कि हाँ, वाकई में ये जो ट्रिक है बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा आप लोग। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और जो भी नए बच्चे हैं और जो भी बच्चे SSC GD की तैयारी कर रहे हैं सामान्य हिंदी की, तो सभी बच्चे चैनल के साथ जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ठीक है, और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले आप एक बात जान लीजिए, संधि होती क्या है। देखिए, संधि किन्हें कहते हैं? किन्हीं दो वर्णों की आपस में मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है वो संधि कहलाता है। तो ये दो वर्ण जो होते हैं ये आपको ध्यान में रखना है, दो वर्ण, इसे एक कॉपी पर नोट कर लीजिए जो मैं बोल रहा हूं। किन्हीं दो वर्णों की आपस में मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है संधि कहलाता है। एक कॉपी पर नोट कर लीजिए, फिर से बोल रहा हूं, रिपीट कर देता हूं। किन्हीं दो वर्णों की आपस में मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है वो संधि कहलाता है। संधि कितने प्रकार की होती हैं? तो आपको ध्यान रखना कि संधि कुल तीन प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी? देखिए, पहली हो गई आपकी स्वर संधि, दूसरी हो गई आपकी व्यंजन संधि, ठीक है, तीसरी हो गई आपकी विसर्ग संधि। तो तीन प्रकार की संधि होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दीर्घ संधि की, ठीक है। पहले आते हैं दीर्घ संधि के ऊपर। संधि तीन प्रकार की होती है, कॉपी नोट कर लीजिए, मैं बार बार बोल रहा हूं। देखिए, इसे आपको पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं इसको पढ़ने की। आप इसे काट दीजिए और अपने दिमाग से निकाल दीजिए, इसे इसे आप पढ़ना ही नहीं है आपको, ठीक है। तो एक ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं, वो ट्रिक देख लीजिए। देखिए, जो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूं उस पॉइंट को आप एक कॉपी पर नोट करते चलिए। शब्दों के बीचों बीच में, जहां शब्दों के बीचों बीच में, जैसे कि बड़ा आ हो गया आपका, बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ। शब्दों के बीचों बीच में मैं बोल रहा हूं, शब्दों के बीचों बीच में अगर ये शब्द आ जाएं, बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ, तो वहां पर आपका दीर्घ संधि हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं। आप देख सकते हैं कि जैसे कि धर्मार्थ, इसमें बीचों बीच में बड़ा आ आ रहा है, बड़ा आ आ रहा है, देख सकते हैं आप, धर्मार्थ बड़ा आ आ रहा है। आंख बंद करके दीर्घ संधि पर टिक कर दीजिए। जैसे कि स्वार्थी, तो स्वार्थी में देखिए बड़ा आ आ रहा है, बड़ा डंडा, बड़ा डंडा इस प्रकार से होता है, बड़ा डंडा। तो देखिए वाह, वाह में बड़ा डंडा लगा, ऐसे लगा है, बड़ा आ, देख सकते हैं, दीर्घ संधि हो जाएगी आंख बंद करके। देवार्चन, इसमें भी देखिए बड़ा आ आ रहा है, इसमें बड़ा आ, देवा, देवार्चन, यानी कि बीचों बीच में, शब्दों के बीचों बीच में बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ हो तो वहां पर आपकी दीर्घ संधि हो जाएगी। आंख बंद करके दीर्घ संधि पर टिक कर दीजिए। अब देखिए देवार्चन, इसमें भी बड़ा आ है, वीरांगना, इसमें भी बड़ा आ है, मतानुसार, इसमें भी बड़ा आ है, देवालय, तो सर देखिए इसमें भी बड़ा आ है, नवागत, इसमें भी बड़ा आ है, सत्याग्रह, इसमें भी बड़ा आ है, देवागमन, इसमें भी बड़ा आ है। देखिए वा, या, वा, देवालय, वा निकल रहा है, वीरांगना, रा निकल रहा है, ना, ना में भी बड़ा आ है, देवाचन देख सकते हैं, देवाचन बड़ा आ निकल रहा है, देख सकते हैं आप लोग। स्वार्थी, वासेवट, बड़ा आ इसमें भी निकल रहा है। तो इसमें देखिए आपकी जो हो जाएगी दीर्घ संधि हो जाएगी। तो ये तो हो गई आपकी बड़ा आ की बात। और भी देख लेते हैं, परीक्षार्थी, परीक्षार्थी यानी कि परीक्षार्थी, बड़ा आ, देख सकते हैं आप लोग, इसमें बड़ा है। सीमांत, इसमें भी बड़ा आ निकल रहा है, सीमांत देख सकते हैं, माँ, सीमांत। रेखांश, देखिए रेखांश में भी बड़ा आ आ रहा है, महात्मा में भी बड़ा आ आ रहा है, हाँ में देखिए बड़ा की मात्रा चढ़ी, देखिए हाँ में बड़ा की मात्रा है। विद्यालय, विद्यालय में भी देखिए बड़ा आ आ रहा है, विद्यालय ऐसे आ रहा है ना, देखिए ना बड़ा आ रहा है। वार्तालाप, देखिए लाप में भी आ रहा है, लाप देखिए लाप, इसमें भी बड़ा आ आ रहा है, देख लीजिए। महानंद, हाँ में भी बड़ा आ आ रहा है, देख सकते हैं आप लोग, आ की मात्रा चढ़ी है ना बड़ा आ की, देख सकते हैं आप लोग। अब मैं बात कर रहा हूं बड़ी ई की, तो मैंने आपको बताया था बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ। अब यहां से आपके चालू जाते हैं बड़ी ई। अब देखिए अतीव, अतीव बड़ी ई आ रहा है इसमें, देखिए ती बड़ी ई, ये आपको ध्यान में रखना है। कवींद्र बड़ी ई आ रहा है, मुनींद्र बड़ी ई आ रहा है, ना बड़ी ई इसको आप बोलेंगे ना, कपींद्र, रविंद्र, गिरीश, परीक्षा, मुनीश्वर, हरीश, हरीन्द्र, योगींद्र, सचींद्र, लक्ष् लक्ष्मी शाह, रजनीश, योगेश्वर, देख सकते हैं आप लोग, समय बड़ी ई है, समय बड़ी है, नारीश्वर, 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 देखिए नारीश्वर, बड़ी की मात्रा निकल रही है इसमें, नारीश्वर। विदुदय, देख सकते हैं आप लोग, विदुदय, छोटा ऊ की मात्रा देख सकते हैं आप लोग, छोटा ऊ। गुरु प्रदेश, छोटा ऊ की मात्रा। लघुत्तर देख सकते हैं आप लोग, बड़ा ऊ की मात्रा। लघुर्मी, बड़े बड़े ऊ की मात्रा। धातुष्मा, बड़े ऊ की मात्रा, बड़ा ऊ मैंने आपको बताया था, मैंने आपको क्या क्या बताया था, बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ, ये शब्द आपको सिर्फ याद करना है। दीर्घ संधि ऑटोमेटिक साफ, एक ही ट्रिक में, नैनो ट्रिक में। अब देख सकते हैं इसमें भी बड़ी बड़ी ई की मात्रा है, इसमें बड़े ऊ की मात्रा है, इसमें बड़े ऊ की मात्रा है, इसमें भू, भू बड़े ऊ की मात्रा किसको कहते हैं, इसको कहते हैं ना बड़े ऊ की मात्रा, बड़ा बड़ा ऊ, तो बड़ा ऊ की मात्रा, तो ये आपकी जो बड़े बड़े ऊ की मात्रा होती है इसे आपको ध्यान रखना है, तो ये आपकी दीर्घ संधि हो जाएगी। बदुपकार, सरयूमी, देख सकते हैं आप लोग, बड़े ऊ की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा, तो समझ में आ गई होगी दीर्घ संधि। तो ये जो मैंने आपको ट्रिक बताई है, एक कॉपी पर नोट कर लीजिए, जहां पर बड़ा आ हो, बड़ी ई हो और बड़ा ऊ हो, आंख बंद करके दीर्घ संधि पर टिक कर दीजिए। तो दीर्घ संधि का जो कॉन्सेप्ट था आपका क्लियर हो चुका है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं गुण संधि के ऊपर। तो ये ट्रिक पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ शब्द पर आपको ध्यान में देना है। शब्दों के बीचों बीच में, शब्दों के बीचों बीच में अगर वन मिनट, शब्दों के बीचों बीच में ए आ जाए, जैसे कि ओ आ जाए, ओ आ जाए, और जैसे कि ये मान लीजिए जैसे ऋषि ऋषि नहीं होता है, इस प्रकार से ये मंत्र आ जाए और ऊपर एक रा ऐसा ऐसा होता है, इस प्रकार से देखा होगा आप लोगों ने, ये रा उड़ा ऐसा ऐसा होता है, लघुर में जैसे कि होता है, लघुर में रा उड़ा जैसा होता है। तो ये सब जहाँ पे आ जाए तो वहाँ पर आपकी गुण संधि हो जाती है। जैसे कि ए हुआ और ओ हुआ और एक आपकी मंत्रा ये वाली हो गई और एक ये रा उड़ा ऐसा होता है ये वाली हो गई। तो आंख बंद करके आप लोग गुण संधि पर टिक करिए, ठीक है। तो कुछ उदाहरण देख लीजिए, उदाहरण के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा। जैसे कि नरेंद्र, नरेंद्र एक ही मात्रा ऊपर चढ़ रही है, तो मैंने आपको क्या बताया था, ए, ए, तो देखिए इसमें ए है ऊपर सर, देखिए ना सर, नरेंद्र ऊपर ए की मात्रा आ रही है। सुरेंद्र देखिए ए की मात्रा आ रही है। पुष्पेंद्र ऊपर एक ही मात्रा, सत्येंद्र ऊपर एक, एक ही मात्रा, नरेश ऊपर एक ही मात्रा, परमेश्वर एक ही मात्रा ऊपर, सोमेश ऊपर भी एक ही मात्रा, कमलेश ऊपर एक ही मात्रा, रमेंद्र ऊपर एक ही मात्रा, महेंद्र ऊपर एक ही मात्रा, यथेष्ट ऊपर एक ही मात्रा, राजेंद्र ऊपर एक ही मात्रा, महेश उमेश राकेश सब में एक ही मात्रा निकल रही है, देख सकते हैं आप लोग ए, ठीक है। रमेश, अब देखिए ए वाला यहां से ए वाला जो ए वाला जो था वो खत्म हो चुका है, ठीक है। अब हम आते हैं ओ पे। अब देखिए अब हम आते हैं ओ पे। ओ मैंने आपको क्या बताया था, जहां पर ए आ जाए, ओ आ जाए या इस प्रकार से कोई मात्रा हो, ऊपर रा चढ़ा हो, तो ये शब्द आ जाएं तो वहां पर क्या हो जाएगा? गुण संधि। अब देखिएगा विरोचित, विरोचित ओ की मात्रा निकल रही, रो में देखिए विरोचित, रो ओ, ओ की मात्रा निकल रही है। मानवोचित, देखिए वो में, इसमें भी ओ की मात्रा निकल रही है, देखिए ओ की मात्रा निकल रही है। परोपकार, रो में भी ओ की मात्रा। हितोपदेश, ओ की मात्रा दे सकते हैं आप लोग। सूर्योदय, देखिए इसमें रा चढ़ा हुआ निकल रहा है, देखिए सूर्योदय, देखिए रा चढ़ा इसमें है। नबोड़ा, ओ, ओ की मात्रा। जलोर्मी, जलोर्मी देखिए ओ की मात्रा और रा चढ़ा है माँ में, देखिए। अब देखिए इसमें भी समुद्रगोमी, इसमें भी देखिए ओ की मात्रा चढ़ा है इसमें। महोदय, इसमें भी ओ है, इसमें भी ओ है, इसमें भी ओ है, इसमें भी ओ है। महोषण, महोत्सव और महोदिति, इसमें भी ओ की मात्रा है। गंगोत्र, इसमें भी ओ की मात्रा है, देख सकते हैं आप लोग। दयोमरी, दयोर्मी, इसमें भी ओ की मात्रा है और रा चढ़ा हुआ है। महोजा, देखिए मैंने आपको बताया था ये ऐसी वाली मात्रा। महोर्मी, इसमें भी ओ की मात्रा है और खासकर इसमें ऋषि, ऋषि, ऋषि भी चढ़ा हुआ है। महोषमा, इसमें भी ओ है। देवऋषि, देख सकते हैं आप लोग, मैंने आपको बताया था ऋषि छोटी की मात्रा और री, री, री से ऋषि हो। सप्त ऋषि, राज ऋषि, ब्रह्मश्री, महश्री, ऋषि ऋषि। तो एक कॉपी पर नोट कर लीजिए, जहां पर आपके ए आ जाए, ये शब्द आ जाए ए बीचों बीच में, कहने का मतलब बीचों बीच में, शब्द के बीचों बीच में ए ओ और ये वाला शब्द आपका जो हो गया और ऊपर जो ऋषि ऋषि माता चढ़ी होती है, ये शब्द आ जाए, वहां पर हो जाएगी आपकी गुण संधि। ठीक है, तो गुण संधि भी आपका क्लियर हो चुका है। जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूं, सारे कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट जो है आपके बहुत जरूरी हैं। वीडियो को आपको अंत तक देखना है और वीडियो को लाइक कर देना है आप लोगों को। तो गुण संधि का भी आपका कॉन्सेप्ट जो था मैंने क्लियर करा दिया है। अब आते हैं वृद्धि संधि के ऊपर। तो वृद्धि संधि में आपको ये पढ़ना नहीं है, बिल्कुल भी नहीं पढ़ना, इसको बिल्कुल मत पढ़िए, छोड़ दीजिए, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, अब देखिएगा वृद्धि संधि में क्या है, वन मिनट। शब्दों के बीचों बीच में, शब्दों के बीचों बीच में जहां पर आपका औ ये शब्द आ जाए, औ से औरत, ठीक है, इसके बाद ए आ जाए, दो शब्द आपको याद रखने, औ से औरत, ए से एनक, ठीक है, ए औ ए, दो शब्द आपको याद रखने हैं, तो वहां पर आपकी वृद्धि संधि हो जाएगी। चलिए कुछ उदाहरण देख लेते हैं। अब देखिएगा इसमें एक का एक, दो मात्राएं चढ़ी है, दो मात्राएं चढ़ी है, देखिए एक ये वाली और एक ये वाली, एक ये वाली, ये दो मात्राएं आपको याद रखनी है, ठीक है। एक का एक, इसमें भी देखिए दो मात्राएं चढ़ी है, इसमें भी दो मात्राएं चढ़ी है, इसमें भी दो मात्राएं चढ़ी है, इसमें भी दो है, इसमें भी दो है, इसमें भी दो है, इसमें भी दो है। देखिए एक एक में भी दो मात्राएं हैं, लोकेशणा में भी दो मात्राएं हैं, मतैक्ट में भी दो मात्राएं हैं, धनेश्वर में भी दो मात्राएं हैं, सदैव में भी दो मात्राएं हैं, तथा में दो मात्राएं हैं, महेश्वरी में, महेश्वर में भी दो मात्राएं हैं, रमेश्वर में भी दो मात्राएं हैं। तो देखिए दो मात्राएं हैं। तो जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, इस कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से समझ लीजिए, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है।
तो ये जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं, एक कॉपी पर नोट कर लीजिए। देखिए मैं फिर से क्लियर कर देता हूं, शब्दों के बीचों बीच में जहां पर औ दो मात्राएं आ जाएं, ठीक है, एक मात्रा आ जाए ए, जहां पर देखिए ये वाली मात्रा आ जाए या ए वाली मात्रा आ जाए, ठीक है, या ए वाली मात्रा आ जाए, तो वहां पर हो जाएगी आपकी वृद्धि संधि, ठीक है। अब कुछ उदाहरण और देख लीजिए। अब देखिए यहाँ पर भी दो मात्राएं आ रही हैं, दंतोष्ठ में दो मात्राएं हैं, महोज महोज महोजस्वी में भी दो मात्राएं हैं, महोज में भी दो मात्राएं हैं, और इसमें भी दो मात्राएं, परमोदार में, परमोशस में भी दो मात्राएं, महोशर में दो मात्राएं हैं और महोशदार में भी दो मात्राएं, देख सकते हैं आप लोग। तो ये वाला आपका जो कॉन्सेप्ट था वृद्धि संधि वाला, ये भी क्लियर हो गया है। एक मैंने आपको फिर से बता देता हूं, शब्दों के बीचों बीच में औ, एक कॉपी पर नोट कर लीजिए, औ और ए ये आ जाए, वहां पर हो जाएगी आपकी वृद्धि संधि। तो ये भी आपका क्लियर हो चुका है, ठीक है। अब आते हैं यण संधि पे। अब यण संधि का कॉन्सेप्ट देखिएगा। अब आपकी आ जाती है यण संधि। इसको मारो गोली, इसको आपको पढ़ना ही नहीं है, ठीक है, काट दीजिए इसको, बिल्कुल भी मत पढ़िए। अब मेरी बात गौर से सुनिएगा, शब्दों के बीचों बीच में या वा रा, या वा रा से पहले आधा वर्ण आए अथवा बीचों बीच में त्रासे त्रिशूल हो, वहां पर हो जाएगा आपका यण संधि, ठीक है। अगर कोई शब्द अपूर्ण या पूर्ण शब्द ना हो, पूर्ण शब्द कहने का मतलब कि पूरा शब्द ना हो, तो वो हो जाएगा आपका यण संधि। अब देखेगा अत्यधिक, या से यज्ञ आधा है इसमें, यज्ञपि अपूर्ण शब्द है, इत्यादि या से यज्ञ आधा है, अत्याचार या से यज्ञ आधा है, देवागमन पूरा शब्द नहीं है, अपूर्ण शब्द है, संख्यागमन अपूर्ण शब्द है, उपयुक्त अपूर्ण शब्द है ये। अब देखिएगा इसमें देखिएगा अत्युत्तम आधा शब्द या से यज्ञ, इसमें भी आधा है, देख सकते हैं आप लोग, अपूर्ण शब्द। वाह अपूर्ण शब्द, ये भी है अपूर्ण शब्द। देखिए व्यू वा से वट, मैंने आपको क्या बताया था, या वा रा से पहले आधे शब्द हों, तो देखिए वा आधा शब्द, न्यून अपूर्ण शब्द है ये, प्रत्येक आधा, देखिए या से यज्ञ आधा, ये भी देखिए अपूर्ण शब्द है इसमें। तो अपूर्ण शब्द जहां पे हो वो आपका हो जाएगा यण संधि। ये आपको ध्यान रखना है। जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूं उन कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से देख लीजिए। देखिए त्रा से त्रिशूल, त्रा मात्राज्ञा, पितराज्ञा, मातृच्छा, प्रतीक्षा, तो जहां पे त्रा आ जाए लास्ट में वो हो जाएगा आपका यण संधि। तो ये भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होता है, ठीक है। अगली संधि पे आते हैं। अगली संधि है हमारी अयादि, ये आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है, इसे काट दीजिए आप, ओके। अब देखिएगा शब्द के बीचों बीच में बहुत ही सिंपल है, या और वा, ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। या और वा, अयादि संधि में या और वा शब्द आपको याद रखने हैं। अब देखिए नयन, बीच में या आ रहा है, क्या हो जाएगा? अयादि संधि। शयन, बीच में या आ रहा है, अयादि संधि हो जाएगी। दो शब्द, सिर्फ दो शब्द से आप अयादि संधि सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए, नायक या से यज्ञ, गायक या से यज्ञ, गायन या से यज्ञ, नायिका या से यज्ञ, गायिका या से यज्ञ, पवन वासेवट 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 वासेवट, दे सकते हैं आप लोग, पावन वासेवट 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 वासेवट, भावुक वासेवट। यानी कहने का मतलब क्या है, शब्द के बीचों बीच में या वा होता हो वहां पर आपका हो जाएगा अयादि संधि। बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है, दो शब्द आपको याद रखने हैं, या और वा। यानी कहने का मतलब क्या है, शब्दों के बीचों बीच में या वा होता हो वहां पर हो जाएगी आपकी अयादि संधि। तो ये भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो ट्रिक के माध्यम से मैं आप, मैंने आप लोगों की जो संधि थी वो क्लियर करा दी है। एक सेकंड में आप पता कर लेंगे कि यहां पर कौन सी संधि होगी, यहां पे गुण संधि होगी, अयादि संधि होगी, विसर्ग संधि होगी, कौन सी संधि होगी, और बाकी क्या आपकी व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, इसके बारे में भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।